चलो अभी शायद पिछले क्वेश्चन की बात कर रहे हो गौतम, एक नया क्वेश्चन कर रहे हैं हम, इस क्वेश्चन को देखते हैं, फिर जो डाउट होगा वो पूछ लीजिएगा। तो परचेज का है हमारा यहाँ पे 160 और 160 के बाद 125 और 120 के बाद बाद 80। जो खर्चे को बांटने का एलोकेशन का है ना, मैं एक चार्ट दे दूँगा कि भैया अगर लाइट हो तो उसे लाइट पॉइंट में भी बांटा जा सकता है, एरिया में भी बांटा जा सकता है, जो चीज अवेलेबल होगा उसमें बांटा जा सकता है। वो एक चार्ट दे दूँगा जिससे आपका काम आसान हो जाएगा। सैलरी एंड वेजेस बताया नहीं, पहले सेल्स भी लिख लेते हैं। बाय सेल्स, तो सेल्स की बात करें तो एक लाख पचहत्तर हजार और वाई की सेल्स है हमारा एक लाख चालीस हजार और जेड की सेल्स है पैंतीस हजार और सैलरी एंड वेजेस है तो पी एंड एल का पार्ट है, रेंट भी पी एंड एल का पार्ट है, सन्ड्री एक्सपेंस भी, यानी सर ये आपको पहले से ही प्रॉफिट एंड लॉस दे रहा है। तो सर ये पी एंड एल का पार्ट है तो हम ट्रेडिंग तो यहीं बंद कर देंगे। ये लीजिए क्लोजिंग स्टॉक दे दिया इसने, बाय साइड में लिख देते हैं क्लोजिंग स्टॉक साठ हजार और बीस हजार तीन सौ, साठ हजार एक सौ है ये, साठ हजार एक सौ। इसके बाद बीस हजार तीन सौ के बाद चौवालीस छह सौ। सर निकालिए जीपी, बताइए टोटल करके क्या आता है। वन सेवेंटी फाइव, तेईस इक्यावन, एक चालीस, पैंतीस हजार, सेवेंटी, अस्सी हजार क्यों? अच्छा इधर लॉस आ गया तो बाय ग्रॉस लॉस माइनस अस्सी तो चार सौ। अब तो ये प्रॉफिट ही प्रॉफिट, one six zero three double zero to GP seventy eight one hundred, पैंतीस पैंतीस तीन सौ तीन सौ। अब बाय साइड में आ जाएंगे ना, बाय साइड में जीपी लिखेंगे सेवेंटी फाइव वन हंड्रेड पैंतीस तीन सौ, लेकिन जीएल को इधर ले जाएंगे टू जीएल चार सौ। अब हम आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं ट्रांजैक्शन एंड टेप रिकॉर्ड। दो चीजें देखो, ये ट्रांस सॉरी ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर और टेप रिकॉर्डर। ट्रांजिस्टर होता है रेडियो, रेडियो और tape recorder has been sold showroom and repair etcetera. Showroom में भी बेचा जाता है और उस पर रिपेयर भी होता है। मेड इन फैक्ट्री, जिसको फैक्ट्री में बनाया जाता है। कहता है apportionment of the salary wages is showroom, showroom का मानिए तीन बटा चार, फैक्ट्री का मानिए एक बटा चार, और salary and wages showroom that is divided into X and Y. इसका मतलब सर एक्स और वाई जो है ये हमारा शोरूम है, ये दोनों जो क्या है हमारा शोरूम है। क्वेश्चन में ट्रिकी पॉइंट यही था। और ये क्या है हमारा फैक्ट्री। तो कहता है जो भी सैलरी का खर्चा है, यानी जो भी सैलरी का खर्चा लोगे उस खर्चे को कैसे बांटोगे। देखिए सैलरी है हमारा, देखिए सैलरी है हमारा सर, कितने सैलरी है, सैलरी दे रखा है दस हजार आठ सौ। पहले तो इसको दो पार्ट में बांट दीजिए, यानी sir three by four one by four, तो दस आठ सौ divided by three by four and one by four, तो आपका हो गया थ्री इज टू वन, तो एक हो गया थ्री यानी एटी वन हंड्रेड और एक हो गया वन, दैट इज सत्ताईस सौ। यही होगा ना, या गलत बांट दिया। अब कहता है यहां पे जो एटी वन हंड्रेड है, मुद्दे की बात है शोरूम तीन बटा चार है, तो ये शोरूम है और ये क्या है फैक्ट्री। कहता है शोरूम का जो खर्चा है वो दो शोरूम है ना हमारे, एक शोरूम हमारा एक्स है एक वाई। बोलता है इसके अंदर अड़तालीस हजार है, ओके मैंने क्या बांट दिया फिर, सैलरी एंड वेजेस फोर्टी एट है, मैंने कोई और डिजिट उठा लिया नीचे वाला, कोई बात नहीं, तरकीब टेक्निक वही रहने वाला है। डिवाइड फोर इंटू थ्री, तो ये आएगा छत्तीस हजार और ये आ जाएगा चौबीस हजार। अब कुछ बच्चों का मुद्दा हो सकता है कैसे आया छत्तीस हजार, तो अड़तालीस हजार गुना में तीन बटे चार, और इसको आप कर ही लोगे एक बटा चार, ये अड़तालीस हजार डिवाइड चार, अच्छा बारह हजार, ये बारह हजार। अब क्या करना है, इसको भी दो डिपार्टमेंट में बांटना है, एक्स में और वाई में। तो इसको दो डिपार्टमेंट में छत्तीस हजार को बांटना है, वो भी किस वन इस टू टू में। तो सर एक का आएगा बारह हजार और एक का आएगा, तो रेशियो बन गया एक्स डिपार्टमेंट का बारह हजार, वाई का और बारह हजार। ये था सैलरी। किसी को दिक्कत? कहता है apportionment of salary and wages इस हिसाब से बटेगा। आगे और कुछ बातें बताई कि रेंट को बांटना पांच सौ रुपए पर मंथ, यानी फैक्ट्री का पांच सौ पर मंथ है और शोरूम का अपोर्समेंट इक्वली। तो सर रेंट का अगर देखा जाए तो रेंट का अगर देखें तो रेंट है कितना, दस हजार। तो सर दस हजार आठ सौ में से पांच हजार रुपए तो फैक्ट्री का चले जाएगा, दैट इज जेड है हमारा। तो यानी पांच सौ रुपए पर मंथ के हिसाब से बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो छह हजार, बाकी बच गए अड़तालीस सौ। इसको बोला बराबर बांट दो तो कितना बटेगा ये, चौबीस सौ और चौबीस सौ। तो बड़ा सिंपल सी बात है, थोड़ा दिमाग लगाना है बस। तो ये था रेंट, तो यहां आएगा चौबीस सौ और यहां आएगा चौबीस सौ और यहां आएगा छह हजार। इसके बाद है हमारा सन्ड्री एक्सपेंस ग्यारह हजार। कहता है sundry expense are in the sales ratio of department. Sir department का सेल्स रेशियो क्या है, one seven five is to one four zero is to thirty five, है ना, थर्टी फाइव। तो काट रहे हैं तो कट रहा है ये पैंतीस, कितना कट रहा है ये फाइव फोर और वन, ऐसे वन थोड़ी होगा। अच्छा ये आएगा five is to four is to one. तो सर फाइव फोर वन में बांट दीजिए ग्यारह हजार जो कि है एक्सपेंस। तो फाइव फोर वन ग्यारह हजार, इसका मतलब सर ग्यारह हजार डिवाइडेड बाय टेन इंटू में फाइव, पचपन सौ और चौवालीस सौ और ग्यारह सौ।
सर अब यहाँ फाइनल, क्या यहाँ जर्नल पी एंड एल बनाने की कोई आवश्यकता है? तो जवाब है नहीं, कोई मौका ही नहीं मिल रहा जर्नल पी एंड एल बनाने का, कुछ दिख ही नहीं रहा। अब देख लेते कहाँ लॉस कहाँ प्रॉफिट। हाँ, कंसोलिडेट करने के लिए बना लोगे आप, कंसोलिडेट करने के लिए आपको बनाना पड़ेगा। तो सर ये पिछहत्तर हजार है, ये तो निपट जाएगा प्रॉफिट में, ये पैंतीस और पैंतीस हजार तो इधर ही हो रहा है, चौबीस और चार अट्ठाईस, चलो इधर दो के प्रॉफिट, इसका तो लॉस ही चलेगा। तो कितना टोटल आ रहा है? Seventy five one hundred, seventy five one hundred और बाय लॉस आ जाएगा। क्या है इसका, कितना है? उन्नीस पाँच सौ, उन्नीस पाँच सौ है, माइनस करके यही आएगा। ए का क्या बताया, यही टोटल आएगा, और पैंतीस तीन सौ, टू नेट प्रॉफिट क्या आ रहा है? पचपन सौ, पचपन दो सौ, यहां पैंतालीस। अब सर एक जर्नल पी एंड एल बना लेते हैं। Sir journal P and L का मतलब ताकि हम एक फाइनल प्रॉफिट तो निकाल के दें, तो बाय साइड में चला जाएगा हमारा आपका नेट प्रॉफिट डिपार्टमेंटल एक्स का और वाई का, that is हमारा आ जाएगा पचपन दो सौ और पैंतालीस सौ, और टू साइड में आ जाएगा, टू साइड में आ जाएगा क्या आएगा सर? लॉस, that is आपका उन्नीस पाँच सौ। तो फाइनल निकाल लो क्या बनता है। फाइनल तो प्रॉफिट में ही बैठे हम, लेकिन अगर मुझे फैसला लेना हो तो मैं सर्विस डिपार्टमेंट बंद कर दूंगा मैं, और किसी और को हायर करवा दूंगा यहाँ, क्योंकि वो डिपार्टमेंट मुझे लॉस दे रहा है। माइनस उन्नीस पाँच सौ, चालीस दो सौ, ये आ गया to final profit, to final profit. अब बताइए कोई डाउट, बताइए कोई डाउट, क्लियर है? तो हमारे बुक में सवाल नंबर वन मैं, टू मैंने कर दिया था, थ्री मैंने कर दिया, फोर आप कर लोगे, सिंपल सा था वो, उसमें सिर्फ ट्रेडिंग बनाना था। फाइव भी हमने कर लिया है। सवाल नंबर सिक्स भी आसान है आपके बुक का, दिखा दीजिए मैं देख लेता हूं सिक्स कैसे होगा।
सवाल नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो सिक्स है आपकी किताब में गिवन, वो भी बड़ा आसान है। हर डिपार्टमेंटल का परचेज है, हर डिपार्टमेंट का ओपनिंग स्टॉक है, हर डिपार्टमेंट का सेल है। कहता the rate of gross profit same in each cases, prepare departmental trading account. कहता है ग्रॉस प्रॉफिट सब में सेम है और उसी के अकॉर्डिंग हमें बना के दिखा देना है departmental trading profit and loss account. अब मुद्दे की बात यहाँ पे यह है कि डिपार्टमेंटल आप याद करो इलस्ट्रेशन नंबर टू, तो वहां पे भी परचेज टोटल में तो दे रखा था, लेकिन हर एक डिपार्टमेंटल का कितना परचेज होगा नहीं पता था। यहां सेम कहानी वही है। तो अगर आपको इस सवाल को करना है तो पहले इलस्ट्रेशन नंबर टू को रिवाइज कर लीजिए, उसके बाद बड़े आराम से हो जाएगा। ये सेम कहानी, एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन है। सेवन क्वेश्चन आपने करना है, नहीं होगा तो मैं करा दूंगा। बस इसमें बस यही था, इंटर डिपार्टमेंटल ट्रांसफर होता है उसके अकॉर्डिंग था। सवाल नंबर एट बड़ा आसान क्वेश्चन है, बस यहाँ पे एक्सपेंस कमीशन कैसे कैसे दे रखा है आपका हो जाएगा। और सवाल नंबर नाइन भी आपका हर डिपार्टमेंट का अलग अलग है, यहाँ रेशियो बांटना आएगा। तो मैं इस चैप्टर को ना यहाँ पे खत्म करूंगा। हालांकि सवाल नंबर जो टेन है, टेन के अंदर एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये, तो कहता है ओपनिंग परचेज क्लोजिंग सब दे रखा है, रेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का दे रखा है, light point value of assets और फ्लोर एरिया ऑक्यूपाई। तो मैं ऐसा करने वाला हूं आप सभी के लिए कि एक किस चीज को किस अपोर्समेंट में बांट दिया जाए उसका मैं एक छोटी सी वीडियो बना के डाल दूंगा कि आपको रेंट को कितने हमारे पास ऑप्शन है। देखो रेंट किस किस में बट सकता है, रेंट बट सकता है फ्लोर एरिया के में, रेंट बट सकता है डायरेक्ट वेजेस में। तो कुछ हमारे पास ऑप्शन है, लेकिन जो पहला है वो नहीं मिला तो दूसरे में चले जाएंगे हम। बेसिकली ये बांटने वाला काम कॉस्टिंग के अंदर एक ओवरहेड एलोकेशन का चैप्टर है, वहां पे है। तो मैं आपको वो प्रॉपर लिखवा दूंगा, अगली क्लास में दिखाई मैं दूंगा वो चार्ट, आप उसको नोट कर लेना किसमें बांटना है, तो झंझट खत्म हो जाएगा। तो जो bcom में क्वेश्चन आया आप वो भी कर लोगे और आगे का भी कर लोगे। इसके अलावा भी एक दो क्वेश्चन जैसे जैसे कराना होगा हम करेंगे। अगली क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास जो की है उसके अंदर हम ए एस नाइनटीन लीज स्टार्ट भी करेंगे और खत्म भी हो जाएगा, क्योंकि अब वो थियोरिटिकल चैप्टर बचे हुए हैं लीज। तो अगली क्लास में हम लीज करेंगे और फिर उससे अगली क्लास में हमारा इंटेंजिबल एसेट्स होगा। इंटेंजिबल एसेट्स कौन सा है हमारा, ए एस ट्वेंटी सिक्स, उसको हम पढ़ लेंगे, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कुछ थियोरेटिकल पार्ट कवर करने हैं। तो हो सकता है कि अगली क्लास में लीज और ए एस ट्वेंटी सिक्स दोनों ही खत्म हो जाए, अगर थोड़ी लंबी क्लास रखे तो। फिर हम स्टार्ट करेंगे तसल्ली से क्या, N P O, net profit organisation. और जो प्रोसेस, प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग है, जो ग्यारहवीं वाले थे थ्योरी मैंने सारा का सारा अपलोड कर रखा है। अब मैं ऐसा करने जा रहा हूं कि एक कंबाइन कर देता हूं सारी थ्योरी को, जिससे बच्चों को आसानी हो, एक ही बार में देखे दो से तीन घंटे की वीडियो और पूरे बुक का थ्योरी आपका इजीली क्या हो जाए, खत्म हो जाए। तो वो बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा कल तक, ठीक है। इसके बाद हमारा एनपीओ धीरे धीरे चलता रहेगा टिल आपका एग्जाम। एग्जाम कब है आपका? इकतीस तीन मार्च को है, तीन मार्च को है, यानी हमारे पास जो भी टाइम बचेगा क्लासेस रेगुलर लेंगे और तब तक हम धीरे धीरे वो कवर करते रहेंगे। अब बता दीजिए इसमें किसी का डाउट है तो आप पूछ सकते हैं।